जय श्री कृष्ण आप सभी को। कैसे हैं आप? आज 8 अक्टूबर 2023 का मैं rashifal लेकर आ चुकी हूँ। तो क्या कहते हैं आपके सितारे और सूर्यदेव किस राशि पर रहने वाले हैं मेहरबान? तो जान लेते हैं मेष राशि से लेकर मीन राशि तक का दैनिक rashifal। तो rashifal बताने से पहले जान लेते हैं आज का पंचांग कि आज का पंचांग क्या है। आज की तिथि है नौमी, सुबह दस दस बज के बारह मिनट तक और उसके बाद लग जाएगी दशमी तिथि। आज का नक्षत्र है पुष्य नक्षत्र, जो बहुत ही अच्छा और शुभ माना जाता है। दो बज के पैंतालीस सुबह नौ अक्टूबर तक रहेगा ये। और आज का करण है तैतिल और गर। आज का पक्ष है कृष्ण पक्ष और आज का योग है शिव और आज है दिन रविवार। तो अब जान लेते हैं आपके सितारे क्या लेकर आए हैं आपके लिए, आपका दिन कैसा रहने वाला है और कैसा नहीं, किसके अनुसार आपने करना है क्या कार्य। तो साथ में मैं उपाय भी लेकर आई हूँ, अब वो उपाय भी साथ में अपनाते हैं तो जीवन की समस्त परेशानियाँ दूर भी होती हैं। तो सबसे पहली राशि हमारी मेष राशि। मेष राशि आज जीवन में आर्थिक धन लाभ भी होंगे और नौकरी की तलाश पूर्ण होगी। धन से जुड़ी सभी प्रकार की समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। आप यदि किसी प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने जा रहे हैं तो संघर्ष के साथ सफलता प्राप्त होगी। किसी अनावश्यक वाद विवाद से बचें। नए लोगों से आपकी मुलाकात हो सकती है। आपकी सेहत अच्छी रहेगी, स्वास्थ्य आपका अच्छा बना रहेगा। आज क्या नहीं करें, आज क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा। आज का शुभ रंग है मेहरून। आज का महा उपाय, आज आप वट वृक्ष के पर जल चढ़ाएं और साथ में एक दीपक भी प्रज्वलित करें। वृष राशि, वृष राशि वालों, आज आपकी मन बंद किस्मत अचानक खुल जाएगी। संभावनाओं पर विचार करें। आज आप अपने पसंदीदा व्यक्ति के लिए बड़ा बदलाव करने के लिए तैयार हो सकते हैं। अनावश्यक व बाहरी भोजन करने से बचें। किसी पुराने मित्र से संपर्क बनेगा या अचानक मुलाकात हो सकती है। आने वाले दिनों में सभी तरह के कानूनी मामले आपके पक्ष में रहेंगे। रिश्तेदारों और दोस्तों से आर्थिक मदद मिल सकती है। आज क्या नहीं करें, आज ऑफिस पॉलिटिक्स के जातक से दूर रहें। आज का शुभ रंग है गुलाबी। आज का महा उपाय, संतान सुख के लिए रविवार का व्रत शुरू करें, आपके लिए अच्छा होगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले आज आपके दुश्मन और आपसे प्रतिस्पर्धी अपनी चाल में असफल रहेंगे। पैसे बचाकर आप अपने भविष्य के बारे में सोच सकते हैं और कहीं पर पैसे निवेश कर सकते हैं। आपकी लोकप्रियता में वृद्धि होगी। कोशिश करने से आप बड़ी से बड़ी मुश्किल को भी आसानी से पार कर देंगे। आज का दिन आपके लिए आनंददायक और यादगार रहेगा। आपके बच्चे अधिक साहसी बनेंगे। विद्यार्थियों को श्रेष्ठतम परिणाम प्राप्त करने के लिए और अधिक प्रयास करने होंगे। आज क्या नहीं करें, आज नौकरी छोड़ने का मन बनेगा, लेकिन बड़ों से सलाह ज़रूर लें। आज शुभ रंग है पीला और आज का महा उपाय, आज हरा चारा गाय को खिलाएंगे तो अच्छा रहेगा। कर्क राशि, कर्क राशि वाले के लिए आज आपके जीवन की सभी विनाशकारी शक्तियां दूर भाग जाएंगी और आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी। झूठ बोलने वालों से सावधान रहें। घर परिवार में भौतिक सुख साधनों की प्राप्ति होगी। कार्यक्षमता में वृद्धि संभव है। अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहें। आपका मन सामाजिक कार्यों में अधिक लगेगा। वर्षों से अधूरी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आपकी सर्जन शक्ति में सकारात्मक वृद्धि होगी। आज क्या नहीं करें, आज आलस का त्याग करें। आज का शुभ रंग है हरा। आज का महा उपाय, हरी वस्तुओं का दान करेंगे तो अच्छा रहेगा। सिंह राशि, सिंह राशि वाले आज आपको अपने जीवन में खुशियों का नज़ारा देखने को मिलने वाला है। बिजनेस में फायदे के योग बन रहे हैं और भूमि खरीदने के योग बन रहे हैं। आज का दिन आपके प्रेम संबंधों के लिए अशुभ रहेगा। आपकी बाईं टांग में दर्द हो सकता है। वाहन के रखरखाव में खर्च बढ़ेंगे। आज आपको विश्वासघात मिल सकता है, इसीलिए इसे सावधान रहें। सेहत थोड़ी कमज़ोर रह सकती है, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आज क्या नहीं करें, आज किसी बीमारी की चपेट में आने की संभावना है, तो कृपया करके अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दें। आज का शुभ रंग है सफ़ेद और आज का महा उपाय, आज माँ देवी दुर्गा की आराधना अवश्य करें। कन्या राशि, कन्या राशि वालों आज के लिए उत्तम रहेगा। परिजनों और साथ में काम करने वालों के साथ मनमुटाव हो सकता है। स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। अपनी भाषा में संतुलन रखें, अन्यथा आपको बिना बात की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। अच्छी नौकरी मिलने के योग बन रहे हैं। नौकरी आपके अनुकूल होगी। धार्मिक कार्य तथा किसी यात्रा पर जा सकते हैं। धैर्यशीलता में वृद्धि भी होगी। आज क्या नहीं करें, आज दिल की बात दिल में रखें। आज का शुभ रंग है नीला। आज का महा उपाय, आज केसर का तिलक लगाएंगे तो आपको धन लाभ होगा। तुला राशि, तुला राशि आज अपने किसी दोस्त से मिल सकते हैं। यह दोस्त आपकी काफ़ी मदद भी करेगा। विदेश में रहने वाले मित्रों या परिवारजनों का समाचार आपको भाव विभोर कर देगा। आप खुश होंगे। लंबी दूरी की यात्रा का योग है। अत्यधिक काम का बोझ आपको थका सकता है और ये अनुभव भी आपके लिए अच्छा होगा। कार्यस्थल पर अधिकारी वर्ग में महत्व बढ़ेगा। परिवार में चल रहे विवाद के कारण घर का त्याग करना भी पड़ सकता है। शारीरिक रूप से अस्वस्थ और मानसिक चिंता भी बनी रहेगी। आज क्या नहीं करें, आज दूसरों के कामों में हस्तक्षेप से बचें। आज का शुभ रंग है लाल।
आज का महा उपाय, एक नारियल सात बार अपने ऊपर से उबार कर किसी भी मंदिर में रख आए। वृश्चिक राशि वृश्चिक राशि आज भाग्य हर ओर से आपको खुशियों की प्राप्ति देने वाला है। अपनी वस्तुओं को संभाल कर नहीं रखने से नुकसान की उम्मीद है। व्यापारिक नवीन योजनाओं से लाभ होगा। परिवार में मेल जोल बढ़ेगा। आपका अपने जीवन साथी के प्रति लगाव बढ़ेगा। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। व्यापारियों के लिए नया व्यवसाय शुरू करने के लिए आज का दिन श्रेष्ठतम है। सूर्यदेव की कृपा से आपका पारिवारिक जीवन खुशहाल व्यतीत होने वाला है। आज क्या नहीं करें, आज यात्रा से बचें। आज का शुभ रंग है गुलाबी और आज का महा उपाय लाल रुमाल पास में रखेंगे तो अच्छा होगा। धनुराशि धनुराशि आज आपके व्यापार धंधे में बढ़ोतरी होने वाली है, उसमें लाभ भी होगा। व्यवसाय के क्षेत्र में आपको लाभ होगा, मान और प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी, नौकरी में प्रमोशन भी मिलेगा और कार्य से ज़्यादा करने की वजह से थकावट का अनुभव करेंगे। संगीत के प्रति आपका मनोरंजन भी होगा और उसकी तरफ ज़्यादा आपका रुझान भी रहेगा। दोस्तों के साथ मस्ती करने का मौका मिलेगा। रिश्तेदार या पुराने मित्र की सहायता से आपको कारोबार में तरक्की मिलेगी। लगातार बार बार प्रयास करने करना आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। आज क्या नहीं करें, आज सेहत का ख्याल रखें। शुभ रंग है हरा। आज का महा उपाय शिव चालीसा का पाठ करेंगे तो अच्छा रहेगा। मकर राशि मकर राशि आज का दिन विद्यार्थियों के लिए अच्छा है, उनको अभ्यास में सफलता मिलेगी एवं प्रगति के लिए नया मौका भी प्राप्त होगा। परिवार में दुख होने से घर का वातावरण दूषित होगा, धन का खर्च अधिक हो जाएगा। अदालती कार्यों से संभल कर चलिएगा। सुखद समाचारों की प्रधानता बनी रहेगी। आप जो भी कार्य मन लगाकर करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। विशेष रोग के पीछे आकस्मिक खर्च हो सकता है। आज क्या नहीं करें, आज जातक करियर को लेकर सतर्क रहेंगे। आज का शुभ रंग है नारंगी। आज का महा उपाय, किसी अंधे व्यक्ति की मदद करेंगे तो आप पर ईश्वर की कृपा बरसेगी। आज का अब है कुंभ राशि। कुंभ राशि आज परिवार में लोगों के बीच प्रेम बढ़ेगा और सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होगी। बाहर के खान पान से बचे। विद्यार्थियों की पढ़ाई में विघ्न आ सकता है। बौद्धिक चर्चा तथा बातचीत में भाग ना लें, सफलता मिलेगी। प्रिय व्यक्ति से मुलाकात होगी। शेयर सट्टा में सावधानी रखें। संतान के साथ आज आपके संबंध अच्छे हो सकते हैं। आप अपने परिवार की आर्थिक स्थिति को मजबूती प्रदान करने में अहम भूमिका अदा करेंगे। समाज में आपका मान सम्मान लगातार बढ़ेगा। आज क्या नहीं करें, आज प्यार के चक्कर से दूर रहेंगे। शुभ रंग है हरा। और आज का महा उपाय, आज पर्स में मोर पंख रखेंगे तो पैसे की परेशानी दूर होगी। और अब है मीन राशि। मीन राशि आज आपके लिए खुशनुमा रहने वाला है आपका दिन। आपकी आय में बढ़ोतरी होने के योग है। आपको कार्य क्षेत्र में और व्यापार में बहुत लाभ होगा।
विद्यार्थियों के लिए समय सफलता हासिल करने का है। व्यापार व्यवसाय में गति आएगी, आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, आप कामयाबी के नए शिखर प्राप्त करेंगे। आपकी अपनी मेहनत से ही आपको आपकी किस्मत खुलेगी, किस्मत आपका साथ देती रहेगी। आज क्या नहीं करें, आज खान पान पर थोड़ा ध्यान दें, स्वास्थ्य का ध्यान दें। आज का शुभ रंग है पीला। आज का महा उपाय, आज नारियल या अखरोट घर के मंदिर में रखेंगे तो आपको धन लाभ होगा। तो आज की जो rashifal है हो चुका है, आपके सितारे क्या कहते हैं आपको पता चल चुका है। ईश्वर करे कि आपका दिन मंगलमय रहे, जीवन की जो भी परेशानियां हैं वो सारी दूर हो। साथ में जैसे कि आप जानते हैं आज रवि पुष्य नक्षत्र है, तो आप कर लीजिए एक छोटा सा उपाय। साथ में श्राद्ध पक्ष की दशमी तिथि भी लग जाएगी। तो करना क्या है आपने, देखिए आज तो सबसे पहले आप जब भी उठें स्नान आदि करने के बाद सूर्य देव को आज जल ज़रूर चढ़ाएं। जल में लाल चंदन मिलाएंगे तो आपके नौकरी या बिजनेस को लेके जो भी समस्या चल रही है वो अवश्य दूर होगी। दूसरा, आज के दिन आप भगवान श्री हरि विष्णु की और माता लक्ष्मी की साथ में पूजा आराधना विशेष रूप से करें। और अगर आप धन प्राप्ति करना चाहते हैं तो आज लघु नारियल ले लें और एक कटोरे में लाल चंदन, हल्दी, कुमकुम मिलाकर उससे गंगा जल से पेस्ट बना लें। इसी में आपने लघु नारियल डाल के अच्छे से इनके ऊपर लगा देना है और फिर लाल कपड़ा लेकर उसमें लपेट के इस पोटली को आप माँ लक्ष्मी और भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में अर्पण कर दें। वहीं बैठकर आप 108 बार जो भी मंत्र आपको आता है महालक्ष्मी का या भगवान श्री हरि विष्णु का, उस मंत्र का आप एक माला जाप करें, पांच माला जाप करें, वो आपकी क्षमता अनुसार है। जाप करें, शुद्ध देसी घी का दीपक प्रज्वलित करें और फिर बाद में इस पोटली को उठा के अपनी तिजोरी में रख दें। छोटा सा उपाय है, करके देखिए, आपके जीवन में जो धन को लेकर परेशानी चल रही है वो सारी दूर होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपका दिन मंगलमय हो और मुझे आज्ञा दीजिए। फिर मिलते हैं कल के rashifal के साथ में। जय श्री कृष्ण आप सभी को।